आज जो है हमने रसा जो विंच पाश पे था आप लोगों ने देखा 800 से 900 मीटर जहाज पानी में फ्लोट किया आगे गया उसको डैप भी रिकॉर्ड मिली इंजिन भी रन हुआ वेकिन अनफॉर्शनेट यह था कि जब हमने विंच से टग बोट में पास किया तो उसमें जो ह है तक बोट को जो रसा था वो ब्रेक हो गया स्वैल की वजए से जिसकी वज़ासे यह और डोबारा पॉस्पोन हुआ है ऐस दोबारा अपने पूजिशन पर आगया है अब हमारी मीटिंग चल रही है होफुली हम जो है इसको दोबारा रीकनेक्ट करने की कोशिश करेंगे और दोबारह यही अमल करने के क्प करेंगे दोबारह लेकिन अभी यही मीटिंग चल रही है कि किस तरीक से इसको कनेक्ट किया जाए दोबारा वो रस्ता जो टूटा था और इसमें से तमाम लोग हमारी हल्प कर रहे हैं और इस जैसे यह कनेक्ट हो जाता है तो फिर इसको रेट फ्लोटिंग का अमल दोबारा शुदू है आज वो अपरेशन हुआ क्या समंदर इस पर नदर आ रहे हैं कि मजीद उपरेशन हो सकता है किल या भी वेट करना पड़ेगा देके कामयाभी तो मिली है इसको जो रेड्स से हमने निकालके पानी के इतने डिपर वाटर में लेके गए जो कि फ्लोट कर रहा था इंजिन भी रन कर रहा था अब लगे है कि काम्याब नाकामी से दूचार हो लिया क्या आपकी कप्तान के साथ कॉरिशन है कप्तान लग रहा है किस कोरदेशन के बाद आप पता सकते हैं कि दॉप्तान से बात नहीं हुई है कि वह विजी था बाकि हमारे कॉंट्रक्टर सीमेक्स हैं जो के ओनर्स ने अपॉइंड किये उनसे भी यहां पर आये में उनसे भी हम मेरी मीटिंग चैल रही है सारी जैसे कुछ होता है तो ओपली भी आप सब को इनफर्म करते हैं असरे कल आपने कहा था कि रात को टाइड आनी है और रात को की आपरेशन किया जा सकता है लेकिन कल रात को टाइड आई लेकिन आपरेशन नहीं हुआ इस विजह से साहल पर दोबारा जहाल वापस आ गया नहीं रात में लेकिन सेफ नहीं था रात में कोई भी आपरेशन सेफ नहीं रहता इसलिए हमने जो है इसको अपने कोडिनेशन की तरह जो सीमेक्स के साथ हमने बात की थी सीमेक्स वाले उन्होंने कहा कि रात का आपरेशन जो है सेफ नहीं है जास के लिए भी सेफ नहीं है टक के लिए से फर्जामने लिए इस वक्त साल पर कितनी मशीनरी है और समंदर में क्या क्या मशीनरी मौजूद है दो टक्स मौजूद है एक बाच मौजूद है एक सर्विस बोट है वही तमाम अमल करेंगे दुबारा से